Hey guys welcome back to the channel super sonic कैसे हैं आप सभी? I hope so आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। आज की जो वीडियो है भाई, वो संजीत भाई की डिमांड पे रहने वाली है। उन्होंने मुझे INSTAGRAM पे डीएम करके बोला था कि भाई Army Truck के एक्सीडेंट दिखाओ। तो आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ top ten Army Truck accidents. जी हाँ दोस्तों, आप सभी बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे, जो आर्मी का बंदा रहता है वो भी हमारे जैसा इंसान ही है, उससे भी गलती कभी ना कभी कहीं ना कहीं हो सकती है। बट यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आर्मी के ट्रक्स के बारे में, तो भाई इनकी बिल्ड क्वालिटी का तो कोई जवाब ही नहीं है। मतलब ये बने ही पूरे के पूरे लोहे से होते हैं, किसी भी टेरेन्स पे चलने के लिए बने हैं। बरसात में चला लो, ऑफ रोडिंग में चला लो, बर्फ़ में चला लो, रेगिस्तान में चला लो, मतलब कोई ऐसी जगह है ही नहीं जहाँ पर ये ट्रक्स जा नहीं सकते। साथ ही साथ में अपने से ज़्यादा दो गुना तीन गुना वजन को खींचने का भी दम रखते हैं। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं ये कैपेबिलिटी Army Trucks को भाई कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा ऊपर लेकर के जाती है। खैर वो सब हम छोड़ते हैं, हम लोग बात करते हैं इन सारे एक्सीडेंट्स के बारे में कि कैसे ये एक्सीडेंट्स हो गए, कभी किसी और कभी किसी और की गलती की वजह से ये एक्सीडेंट हो गया और कभी सिचुएशन की वजह से भी ये सारे के सारे एक्सीडेंट्स हुए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। I hope so आप लोगों को ये सारी वीडियो एक्सीडेंट देख करके काफ़ी चीज़ें समझने को मिलती है कि आप अगर रोड पे चल रहे हो तो आपको क्या गलती नहीं करनी है। तो नंबर वन एक्सीडेंट के बारे में बात करते हैं। ये एक्सीडेंट होता है एक Army Truck और एक मारुति स्विफ्ट डिज़ायर के बीच में। ये एक्सीडेंट होता है मसूरी में, जहाँ पर जो जहाँ पर जो Army Truck है भाई वो अपने रास्ते में जा रहा होता है अपने डेस्टिनेशन की तरफ, अपने सारे के सारे सोल्जर्स को लेकर के, और जो कार ड्राइवर रहता है भाई वो काफ़ी लापरवाही से गाड़ी चला रहा होता है। वो अपोजिट डायरेक्शन से आ रहा होता है और वहाँ से एक गाड़ी को ओवरटेक करने की कोशिश करता है, बट एकदम से सामने से Army Truck आ जाता है और जो अरे भाई वो सीधा जाकर के ट्रक के अंदर हिट हो जाती है। खैर यहाँ पर किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है स्विफ्ट वाले बंदे की, क्योंकि उसकी गाड़ी की तो स्पीड ज़्यादा तेज़ रहती है, बट जो Army Truck रहता है उसकी स्पीड उतनी ज़्यादा तेज़ नहीं रहती। अगर बाई चांस यहाँ पर Army Truck की स्पीड तेज़ होती तो भाई तो मुझे लगता है कि Army Truck तो भाई पूरा का पूरा स्विफ्ट के ऊपर से चढ़ करके उसका कचूमर बना चुका होता और इसके अंदर जितने भी लोग बैठे रहते उनकी तो शायद ऑन the spot death हो जाती। खैर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बट यहाँ पर जितने भी लोग गाड़ी के अंदर बैठे थे यानी स्विफ्ट के अंदर जो बैठे थे उनको काफ़ी ज़्यादा सीरियस इंजरीज आई, उनका सर्वर में काफ़ी ज़्यादा चोट लगी और यहाँ पर आप कार को भी देख सकते हो कितना ज़्यादा डैमेज हो गया है। उसके बाद पुलिस कॉल कर दी जाती है। जब पुलिस वहाँ पर आती है तो भाई दोनों ही गाड़ियों को जब्त कर देती है। बाकी आगे की क्या कार्रवाई होगी वो मुझे नहीं पता। नेक्स्ट नंबर टू, ये एक्सीडेंट भी होता है भाई Army Truck और एक ऑल्टो के बीच में, और मुझे लगता है ये काफ़ी ज़्यादा भयानक एक्सीडेंट है। हाँ, आप लोग इमेजेस देख करके खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कि मतलब एक ट्रक भाई पूरा चढ़ा हुआ है, ऐसा लग रहा है जैसे ट्रक कह रहा है आज तो ख़त्म ही कर दूँगा। तो ये एक्सीडेंट जो होता है ये यूके के हल्द्वानी जगह में होता है। बेसिकली होता क्या है, एक फैमिली जो कि अपनी कार में बैठ करके जा रही होती है और Army Truck उसके बगल में चल रहा होता है। बट यहाँ पर एग्जैक्टली होता क्या है, जो कार रहती है भाई उसको यू टर्न लेना होता है और वो ट्रक के सामने से एकदम से आकर के यू टर्न लेने लगती है। तो जो ट्रक के हुक होते हैं ना बड़े बड़े, वो इसकी गेट वेट में पता नहीं कहीं पर फंस जाते हैं, जिसकी वजह से जो कार है भाई वो पूरी तरीके से घिसटती हुई इसके साथ साथ आती है। और एक टाइम ऐसा आता है कि पूरी पूरी जो कार रहती है भाई वो पलट करके ट्रक के नीचे चली जाती है। यहाँ पर भाई जो ट्रक ड्राइवर रहता है या फिर आर्मी ड्राइवर रहता है भाई वो एकदम टाइम पे भाई ब्रेक कर देता है। अगर वो थोड़ी देर भी और इस गाड़ी को घसीटता ना तो शायद इसका कचूमर बन जाता और इसके अंदर जितने भी लोग बैठे थे, जितनी फैमिली बैठे थे, सबके सबको भाई मुझे नहीं लगता कि बच पाता। यहाँ पर खैर एक बंदा इंजर्ड हो जाता है जो ड्राइवर रहता है, बट बाकी जो चार लोग रहते हैं भाई वो बच जाते हैं, उनको बिल्कुल भी चोट नहीं आती। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर थ्री, यहाँ पर जो एक्सीडेंट होता है भाई महिंद्रा की एक्सयूवी थ्री डबल ओ और Army Truck के बीच में होता है। ये एक्सीडेंट अरुणाचल प्रदेश में होता है। होता क्या है, पाँच लोग जो कि एक्सयूवी थ्री डबल ओ के अंदर बैठ करके जा रहे होते हैं और वो थोड़ा सा ओवर स्पीडिंग भी कर रहे होते हैं और एक, और एक कर्व पे भाई वो गाड़ी को घुमाने की कोशिश करते हैं और एकदम से आर्मी का ट्रक जो है वो सामने से आ रहा होता है। जो एक्सयूवी है भाई वो हेड ऑन कॉलिजन कर जाती है जो आप लोगों का ट्रक रहता है आर्मी का। और यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो एक्सयूवी में काफ़ी ज़्यादा डैमेज है, मतलब फाइव स्टार रेटेड कार है उसके बावजूद भी भाई यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक ट्रक ने, आर्मी के ट्रक ने भाई इसका हुलिया बिगाड़ रखा है, मतलब फ्रंट से तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो गई है, पूरा ट्रक जो है भाई बोनट के ऊपर चढ़ गया है। खैर यहाँ पर सारे लोगों की किस्मत बहुत अच्छी रहती है। ट्रक Army Truck में जितने भी सोल्जर बैठे रहते हैं भाई उनको भी कुछ नहीं होता और जो एक्सयूवी के अंदर बैठे लोग रहते हैं उनको बिल्कुल माइनर सी चोटें आती हैं। तो यहाँ पर भाई बिल्ड क्वालिटी आप लोग देख लो, एक्सयूवी थ्री डबल ओ की इतनी बेहतरीन होने के बाद भी ट्रक के सामने भाई इतनी ज़्यादा बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी नहीं है। Army Truck की बिल्ड क्वालिटी आप लोगों को क्या लगता है कि कितनी ज़्यादा बिल्ड क्वालिटी है? अगर हम लोग कभी क्रैश टेस्ट करें तो कितने स्टार रेटिंग लेकर के आएगी, आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। नेक्स्ट नंबर फोर, ये एक्सीडेंट तो भाई मतलब ऐसा था ना कि अगर गलती से ये चीज़ें होती ना तो शायद बहुत बुरा होता। जी हाँ दोस्तों, एक एक Army Truck और एक स्कूल की दीवार पे ये एक्सीडेंट होता है। ये बेसिकली एचआर यानी सिरसा जो है आप लोगों का हरियाणा में पड़ता है, वहाँ पर ये एक्सीडेंट होता है। एक Army Truck जो कि बॉम्ब से भरा हुआ ट्रक लेकर के जा रहा होता है, जो ट्रक ड्राइवर रहता है भाई वो सीधा स्कूल की दीवार को हिट कर देता है और पूरा तोड़ता हुआ अंदर चला जाता है। लगभग 500 स्टूडेंट जो कि उस स्कूल में पढ़ रहे होते हैं, इतनी जोरदार आवाज़ आती है कि भाई सब डर के सारे के सारे बच्चे स्कूल से बाहर आ जाते हैं और देखते देखते पता चलता है कि स्कूल की दीवार को भाई पूरा चीरता हुआ ट्रक जो है वो अंदर घुस गया है। खैर यहाँ पर किस्मत अच्छी रहती है कि आर्मी ट्रक के पीछे ही एक और आर्मी का ट्रक आ रहा होता है जो कि क्या कहते हैं फटाफट से सारे के सारे बम को भाई उठा उठा करके दूसरे ट्रक में डालता है और जब ट्रक ड्राइवर रहता है भाई वो बेहोश हो जाता है। और इस चीज़ का आप लोग अंदाजा ऐसे लगा सकते हो कि इसके इस ट्रक के अंदर लगभग पाँच टन भाई एक्सप्लोजन था, अगर गलती से ये फटता ना तो पूरा शहर ही गायब हो जाता। और जो एक्सीडेंट जब हुआ भाई जो ट्रक ड्राइवर था वो बेहोश हो जाता है और जब बाद में उसे होश आता है तो फिर वो बताता है, होता क्या है जब वो ट्रक को लेकर के जा रहा होता है, ट्रक का पावर स्टीयरिंग होता है ना भाई वो जाम हो जाता है, जिसकी वजह से जो ट्रक है भाई वो पूरी तरीके से आउट ऑफ कंट्रोल चला जाता है। खैर किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है कि कोई भी भाई अनहोनी नहीं होती यहाँ पर। अगर गलती से भी किसी भी एक बॉम्ब में अगर आग लगती या फिर कुछ भी होता ना तो भाई मुझे नहीं लगता कि कोई भी यहाँ पर बच पाता। खैर कोई नहीं, सब बच गए, यही बहुत बड़ी बात है। नेक्स्ट नंबर फाइव, ये एक्सीडेंट होता है शिमला में। होता क्या है, एक ट्रक जो कि लगभग सौ फीट नीचे खाई में गिर जाता है और इसके अंदर एक बंदे की डेथ हो जाती है और लगभग तीन लोग इंजर्ड हो जाते हैं जो कि आर्मी के रहते हैं। होता क्या है, एक Army Truck जो कि नॉर्मली अपने रास्ते में जा रहा होता है और थोड़ी बहुत बर्फबारी हुई होती है, जो बर्फ वाली रोड रहती है वहाँ से गुजरता है ना भाई, जो ट्रक है भाई वो पूरी तरीके से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। ब्रेक लगाने पर बल्कि वो ज़्यादा स्किड कर रहा होता है और इसी चक्कर में भाई पूरा का पूरा पूरा का पूरा इंसिडेंट हो जाता है, क्योंकि ब्रेक क्योंकि ब्रेक अप्लाई करने के बाद भी जो ट्रक है वो कंट्रोल में नहीं रहता और वो फिसलता हुआ सीधा जाकर के खाई के नीचे गिर जाता है। यहाँ पर अगर आप ट्रक को देखोगे तो भाई ट्रक तो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया है। यहाँ पर अगर आप लोग ट्रक को देखोगे तो भाई इसका काफ़ी ज़्यादा कचूमर बन गया है। और भाई मेरा मानना यह है कि गाड़ी चाहे फाइव स्टार लेकर के आओ, चाहे ट्रक आप टेन स्टार क्यों ना लेकर के आ जाओ, सौ फीट की ऊंचाई से अगर कोई गिरेगा ना भाई रोल ओवर होते होते तो उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान आएगा, बहुत ज़्यादा नुकसान आएगा।
तो यहाँ पर एक आर्मी जवान की तो डेथ हो जाती है इस एक्सीडेंट में और तीन लोग काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट नंबर सिक्स, ये एक्सीडेंट होता है झारखंड में, जहाँ पर भाई लद्दाख जा रहा होता है एक Army Truck और मॉर्निंग के टाइम में ये एक्सीडेंट होता है जिसमें एक बंदे, एक जवान की तो डेथ हो जाती है। काफ़ी हैवी भाई लोड लेकर के सुबह के टाइम में जा रहा होता है अपनी डेस्टिनेशन की तरफ, लेकिन एकदम से जो ट्रक रहता है भाई उसका ब्रेक फेल हो जाता है और उसी लेन में भाई सामने एक और ट्रक जा रहा होता है जिसके अंदर अंदर लोहे की पाइपें लोड रहती हैं और जो ये पीछे वाला आर्मी का ट्रक रहता है वो सीधा जा करके उसको हिट कर देता है, जिसकी वजह से एक बंदे की तो इसके अंदर डेथ हो जाती है। और यहाँ पर आप ट्रक की हालत भी देख सकते हो, कितना ज़्यादा भारी भरकम ये ट्रक है भाई, मतलब इसका ब्रेक फेल हो जाएगा तो भाई सोचो क्या ही होगा। और ये तो चलो ऐसी जगह पर हुआ जहाँ पर किसी और व्यक्ति की जान नहीं गई क्योंकि ये मॉर्निंग के टाइम में एक्सीडेंट हुआ। सपोज करो भीड़ भाड़ वाला इलाका रहता या फिर ज़्यादा यहाँ पर जाम वाम रहता और इस ट्रक का ब्रेक फेल हो जाता तो क्या ही नज़ारा होता। नेक्स्ट नंबर सेवन, ये एक्सीडेंट होता है जैसलमेर में, जहाँ पर एक Army Truck और एक पिकअप ट्रक के बीच में ये एक्सीडेंट हो जाता है। Army Truck जो भाई अपनी डेस्टिनेशन पे एकदम जा रहा होता है और एकदम से पता नहीं क्या होता है, उसका टायर फट जाता है या क्या होता है, एकदम से ट्रक जो है वो पूरी तरीके से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है और पलटता हुआ जाकर के पिकअप के ऊपर गिर जाता है। इस एक्सीडेंट में भाई एक बंदे की डेथ हो जाती है और ट्रक और पिकअप की आप लोग हालत देख ही सकते हो, मतलब ट्रक ऐसा लग रहा है कि पूरा का पूरा भाई पिकअप के ऊपर बैठ गया है, एकदम पिचका दिया, उसका कचूमर बना दिया है। Next number eight, army truck और अर्टिगा के बीच में ये एक्सीडेंट होता है। ये एक्सीडेंट होता है वेस्ट बंगाल में। अर्टिगा जो है भाई वो ओवरटेक करने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से वो जाकर के ट्रक में हिट हो जाती है। मैंने ये चीज़ काफ़ी अक्सर बार नोटिस करी है कि जो छोटी गाड़ी वाले लोग होते हैं ना, वो भाई बड़ी गाड़ियों को जल्दी से जल्दी ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं, चाहे जान चली जाए लेकिन ओवरटेक करना है, ओवरटेक करना है। बस मेरा मानना है भाई अगर आपको ओवरटेक करना है करो, मना किसी ने नहीं किया, लेकिन एटलीस्ट आप देख करके तो करो। जब आपको सामने पता है कि गाड़ी आ रही है उसके बावजूद भी आप ज़बरदस्ती कोशिश करो कि नहीं एक्सीलेटर दे करके मैं निकाल लूँगा, तो वो चीज़ आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। खुद की तो जान लोगे ही लोगे, दूसरे की भी साथ में लेकर के जाओगे। तो यहाँ पर अर्टिगा भाई इसी वजह से पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है। राइट साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को डैमेज देखने को मिल रहा है और गाड़ी के जो एयरबैग्स रहते हैं वो टाइमली ओपन हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो इसके अंदर बैठे लोग रहते हैं उनको ज़्यादा इंजरीज नहीं आती। और ट्रक का तो भाई ट्रक तो बिल्कुल ही एकदम फाइन है भाई, उसमें तो कुछ भी नहीं हुआ। अगर आप लोग देखोगे जितने भी आर्मी जवान है भाई वो भी बिल्कुल परफेक्ट रहते हैं, बिल्कुल सही रहते हैं। नेक्स्ट नंबर नाइन, आसाम का ये एक्सीडेंट है जो कि तेजपुर में होता है और लगभग पंद्रह जवान जो है भाई काफ़ी बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं। होता क्या है, जो Army Truck रहता है भाई वो अपने रास्ते में जा रहा होता है, बट एकदम से ना वो स्किड कर जाता है पता नहीं किस वजह से, और फिर वो डिवाइडर से टकराता है और डिवाइडर से टकराने के बाद लगभग दो बार तीन बार पलट जाता है। यहाँ पर दो तीन बार पलटने की वजह से भाई यहाँ पर जो जितने भी अंदर लोग बैठे रहते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा चोट आ जाती है। यहाँ पर भाई ट्रक की रूफ भी आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर ट्रक की रूफ जो है वो भी डैमेज हो गई है और बार पलटी मारने की वजह से भाई जो इसके अंदर बैठे जवान रहते हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा इंजरीज आ जाती है। खैर यहाँ के जो आसपास के लोकल लोग रहते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहते हैं भाई, फटाफट से आते हैं और जवानों को हॉस्पिटल लेकर के चले जाते हैं। नेक्स्ट नंबर टेन, ये एक्सीडेंट होता है भाई नेचर की वजह से। आप सभी को मालूम है, मैंने कहा ना कि हर बार गलती आपकी नहीं होगी, कभी-कभी सिचुएशन ही ऐसी होगी जिसकी वजह से ये एक्सीडेंट हो जाएगा। बेसिकली होता क्या है, ये एक्सीडेंट बारिश की वजह से होता है। बारिश इतनी ज़्यादा हो रही होती है, रोड इतना ज़्यादा गीला रहता है, Army Truck है भाई वो जा रहा होता है, थोड़ा सा स्पीड में ही रहता है और जो ट्रक है भाई वो एकदम से स्किड हो जाता है।
ये Army Truck है भाई, वो अपने डेस्टिनेशन की तरफ़ जा रहा होता है और एकदम से बारिश होने की वजह से जो है टायर की ग्रिप जो है वो उतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं बन पाती। टायर जो है ग्रिप जो है वो लूज़ कर देता है, जिस जिसकी वजह से जो ट्रक है भाई वो आउट ऑफ़ कंट्रोल हो जाता है और उसके बाद पलट जाता है। पलटने के बाद भाई यहाँ पर आपको काफ़ी दूर तक घसीटता हो जाता है। खैर इसके अंदर किसी की जान नहीं जाती भाई, बिल्कुल सब लोग सारे के सारे सेफ़ रहते हैं। बट गाइज़ आप लोग भी अगर बारिश के टाइम में गाड़ी को काफ़ी तेज़ चलाते हैं तो बिल्कुल भी मत करें, क्योंकि टायर जो है वो सच में ग्रिप काफ़ी जल्दी छोड़ देता है। तो यही था आज का वीडियो। I hope so आप लोगों को वीडियो देख करके काफ़ी चीज़ें समझने को मिली हो। और बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना या फिर INSTAGRAM पर डीएम कर सकते हो अगर आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किसी टॉपिक पे चाहिए। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।